सर्वोच्च न्यायालय का गठन और गठन की प्रक्रिया, न्यायाधीशों की नियुक्ति, शपथ और त्यागपत्र और न्यायाधीशों की नियुक्ति से संबंधित प्रमुख वाद और कॉलेजियम व्यवस्था, तदर्थ न्यायालय, अभिलेखीय न्यायालय, इन सभी का वर्णन हम इस वीडियो में करेंगे। और साथ ही न्यायाधीशों की योग्यताएं, कार्यकाल और आर्टिकल 124 से आर्टिकल 130 तक का विस्तार पूर्वक वर्णन इस वीडियो में करेंगे। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, वीडियो को अंत तक जरूर देखें। इसमें हमने जो सर्वोच्च न्यायालय है उसके संबंधित जो सभी महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनको कवर किया है। शुरू करते हैं आज का सेशन। उपनाम यानी सर्वोच्च न्यायालय के उपनाम जैसे संघीय न्यायालय, uchhtam nyayalay, Supreme court और सर्वोच्च न्यायालय, ये चार उपनाम हैं जिनसे सर्वोच्च न्यायालय को जाना जाता है। कौन-कौन से हैं? संघीय न्यायालय, uchhtam nyayalay, Supreme court और सर्वोच्च न्यायालय। सर्वोच्च न्यायालय की प्रेरणा स्रोत के बारे में बात करें तो भारत शासन अधिनियम 1935 रहा। स्वतंत्र भारत में स्थापना 28 जनवरी 1950 को सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई भारत की राजधानी दिल्ली में। कहाँ की गई? दिल्ली में इसकी स्थापना की गई थी 28 जनवरी 1950 को। भारत का प्रथम मुख्य न्यायाधीश हीरालाल जे कानिया थे। कौन थे? हीरालाल जे कानिया भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे। यदि न्यायाधीशों के संबंध में बात करें तो भारत की प्रथम न्यायाधीश फातिमा बीबी थी। एग्जाम में कई बार सीधे सीधे पूछ लिया जाता है कि भारत की प्रथम न्यायाधीश कौन सी, कौन थी, तो इसका राइट आंसर होगा फातिमा बीबी। और भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे हीरालाल जे कानिया। आर्टिकल 124, आर्टिकल 124 के अनुसार भारत का एक उच्चतम न्यायालय होगा यानी सर्वोच्च न्यायालय होगा जिसमें मुख्य एक मुख्य न्यायाधीश होगा और अन्य न्यायाधीश होंगे। इसका वर्णन आर्टिकल 124 में किया गया है। स्वतंत्रता के समय यानी भारत की आज़ादी के समय न्यायाधीशों की कुल संख्या की बात करें तो एक मुख्य न्यायाधीश था और सात अन्य न्यायाधीश थे। कुल मिलाकर आठ न्यायाधीश थे स्वतंत्रता के समय भारत में। वर्तमान में न्यायाधीशों की संख्या के बारे में बात करें तो एक मुख्य न्यायाधीश है और 34 अन्य न्यायाधीश। संसद न्यायाधीशों की संख्या में बढ़ोतरी कर सकती है, यानी वर्तमान में जो 35 न्यायाधीश हैं उनमें आगे संख्या में बढ़ोतरी कर सकती है संसद। ये संसद को संविधान में अधिकार प्रदान किया गया है। अब बात करते हैं जो न्यायाधीशों की प्रमुख योग्यताएं हैं उनके बारे में। भारत का न्यायाधीश, न्यायाधीश बनने के लिए, सब Supreme court का न्यायाधीश बनने के लिए ये प्रमुख योग्यताएं होनी आवश्यक है। जैसे भारत का नागरिक हो, पागल और दिवालिया ना हो, एक से अधिक उच्च न्यायालयों में पाँच वर्ष तक न्यायाधीश के पद पर रहा हो। कितने वर्ष तक? पाँच वर्ष तक और न्यायाधीश के पद पर रहा हो।
एक से अधिक उच्च न्यायालयों में। दस वर्ष का वकालत का अनुभव हो, दस वर्ष का वकालत का अनुभव हो, पाँच वर्ष तक उच्च न्यायालय में, एक से अधिक उच्च न्यायालयों में न्यायाधीश के पद पर रहा हो, राष्ट्रपति की नज़रों में प्रसिद्ध विधिवेत्ता हो। ये एक रूल है, फ्रैंकफर्ट रूल, उसके अनुसार राष्ट्रपति की नज़रों में प्रसिद्ध विधिवेत्ता भी होना चाहिए। ये प्रमुख योग्यताएं हैं Supreme court के न्यायाधीश बनने की। उसके बाद बात करें तो नियुक्ति, शपथ और त्यागपत्र, यानी न्यायाधीशों की नियुक्ति, न्यायाधीशों को शपथ और त्यागपत्र, ये Supreme court की हम बात कर रहे हैं। Supreme court के न्यायाधीशों की नियुक्ति, शपथ और त्यागपत्र राष्ट्रपति द्वारा संपादित किए जाते हैं। राष्ट्रपति उच्च न्यायालय के न्यायाधीश यानी सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति भारत के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श पर करेगा। यानी जो भारत का मुख्य न्यायाधीश है सर्वोच्च न्यायालय का, उसके परामर्श पर अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा। अब नियुक्ति से संबंधित जो प्रमुख वाद हुए हैं उनको भी हम कवर कर लेते हैं। जैसे प्रथम वाद हुआ एसपी गुप्ता बनाम भारत संघ वाद, कब हुआ? सन उन्नीस सौ बयासी में। ये भारतीय न्यायाधीश यानी भारत के जो सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों से संबंधित यानी नियुक्ति से संबंधित प्रथम वाद था एसपी गुप्ता बनाम भारत संघ वाद सन उन्नीस सौ बयासी। इसमें जो परामर्श शब्द है उसकी पूर्णतः व्याख्या की गई सर्वोच्च न्यायालय द्वारा और कहा गया कि राष्ट्रपति मुख्य न्यायाधीश के मध्य जो विचारों का आदान प्रदान है उसको ही परामर्श कहा गया। ये प्रथम वाद था न्यायाधीशों की नियुक्ति से संबंधित एसपी गुप्ता बनाम भारत संघ वाद। ये वाद सन उन्नीस सौ बयासी में हुआ था, जिसमें परामर्श शब्द का विस्तार पूर्वक वर्णन किया गया। उसके बाद द्वितीय वाद होता है, द्वितीय वाद होता है सन उन्नीस सौ तिरानवे में। कब होता है? 1993 में न्यायाधीशों की नियुक्ति से संबंधित दूसरा वाद होता है, जिसने, जिसमें Supreme court ने जो प्रारंभ में निर्णय दिया गया था पूर्ववर्ती परामर्श शब्द, उसको उलट दिया गया और राष्ट्रपति को बाध्य किया गया कि राष्ट्रपति मुख्य न्यायाधीश और दो वरिष्ठतम न्यायाधीश यानी Supreme court के दो वरिष्ठतम न्यायाधीश और एक मुख्य न्यायाधीश की जो सलाह है वो राष्ट्रपति पर बाध्यकारी होगी। यानी न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में मुख्य न्यायाधीश और दो वरिष्ठ न्यायाधीशों द्वारा दी गई सलाह राष्ट्रपति पर बाध्यकारी होगी। इसका उल्लेख द्वितीय वाद उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया। सलाह नहीं मानने पर, यदि राष्ट्रपति नियुक्ति के संबंध में सलाह नहीं मानता है तो राष्ट्रपति को अपना कारण बताना होगा Supreme court को। ये उल्लेख किया गया द्वितीय वाद उन्नीस सौ तिरानवे में।
उसके बाद तीसरा वाद होता है सन उन्नीस सौ अठानवे में, जिसमें सर्वप्रथम कॉलेजियम शब्द का उल्लेख किया गया। कॉलेजियम शब्द का उल्लेख कब किया गया? सन उन्नीस सौ अठानवे में। यह काफी इंपॉर्टेंट है, कॉलेजियम शब्द और कॉलेजियम व्यवस्था। अब बात करते हैं कॉलेजियम व्यवस्था है क्या, जिसमें पांच न्यायाधीश होते हैं। कितने न्यायाधीश होते हैं कॉलेजियम व्यवस्था में? पांच न्यायाधीश होते हैं, एक मुख्य न्यायाधीश और चार अन्य न्यायाधीश। चार अन्य न्यायाधीश होते हैं वरिष्ठ न्यायाधीश। राष्ट्रपति को न्यायाधीशों की नियुक्ति हेतु सलाह देगा ये कॉलेजियम व्यवस्था, जिसमें राष्ट्रपति अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति करेगा। ये सलाह बाध्यकारी होगी राष्ट्रपति पर। 99वां संविधान संशोधन होता है सन 2015 में, जिसमें कॉलेजियम व्यवस्था को समाप्त करने के प्रयास किए गए और नया एक बोर्ड बनाया गया था, न्यायिक नियुक्ति बोर्ड, जिसमें छह सदस्य थे। मुख्य न्यायाधीश होगा, uchhtam nyayalay के दो न्यायाधीश, विधि मंत्री और दो अन्य सदस्य, कुल मिलाकर छह सदस्य था न्यायिक नियुक्ति बोर्ड, जो 99वां संविधान संशोधन 2015 में इसका गठन किया गया। लेकिन uchhtam nyayalay द्वारा संशोधन को संशोधन को शून्य घोषित किया गया। वर्तमान में नियुक्ति हेतु कॉलेजियम व्यवस्था ही है, यानी वर्तमान में भी कॉलेजियम व्यवस्था ही है न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में। अब बात करते हैं Supreme court के न्यायाधीशों का कार्यकाल पैंसठ वर्ष तक की आयु तक होता है, यानी मुख्य न्यायाधीश या अन्य न्यायाधीशों का कार्यकाल पैंसठ वर्ष की आयु तक होता है। पद से हटाने की प्रक्रिया के संबंध में बात करें तो सिद्ध कदाचार और अक्षमता के आधार पर सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश व मुख्य न्यायाधीशों को न्यायाधीश को पद से हटाया जा सकता है। ये प्रक्रिया क्या रहेगी, जिसे महाभियोग प्रक्रिया कहा जाता है। ये किसी भी सदन में प्रारंभ की जाती की जा सकती है न्यायाधीशों के खिलाफ सिद्ध कदाचार और अक्षमता के आधार पर। यदि राज्यसभा में प्रारंभ की जाती है तो 50 सदस्यों के हस्ताक्षर आवश्यक हैं। यदि लोकसभा में प्रारंभ की जाती है तो 100 सदस्यों के हस्ताक्षर आवश्यक हैं। आवश्यक होने पर दोनों सदनों में दो तिहाई बहुमत से, यानी दोनों सदनों में दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पास होना पास होने के पश्चात न्यायाधीशों को पद से हटाया जा सकता है। यह है पद से हटाने की प्रक्रिया सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की। उसके बाद बात करें तो आर्टिकल 125, आर्टिकल 124 को हमने पढ़ा अभी। अब आर्टिकल 125 के बारे में देखते हैं कि न्यायाधीशों के वेतन भत्ते। आर्टिकल 124, 125 में न्यायाधीशों के वेतन भत्तों का वर्णन किया गया है। वैसे इनका वर्णन संचित निधि अनुसूची दो में भी इनका वर्णन है। वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश को दो लाख अस्सी हजार व अन्य न्यायाधीशों को दो लाख पचास हजार वेतन के रूप में दिया जाता है।
लेकिन समय समय पर इसमें परिवर्तन किया जाते रहे हैं। समय समय पर मुख्य न्यायाधीश और न्यायाधीशों के वेतन बढ़ाए जाते हैं, जिनका वर्णन संचित निधि में अनुसूची दो में वेतन भत्तों का वर्णन किया गया है। आर्टिकल 125 में न्यायाधीशों के वेतन भत्ते से संबंधित है आर्टिकल 125। उसके बाद बात करते हैं आर्टिकल 126, मुख्य न्यायाधीश की अनुपस्थिति में, यानी अनुपस्थिति किसी भी आधार पर हो सकता है, अवकाश में या फिर कहीं बाहर होना, और भी कई रीजन है कि मुख्य न्यायाधीश किस किस परिस्थितियों में अनुपस्थित हो सकता है। मुख्य न्यायाधीश की अनुपस्थिति में राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त व्यक्ति यानी नियुक्त न्यायाधीश मुख्य न्यायाधीश के कार्यों का निर्वहन करेगा। यह आर्टिकल इस 126 में इसका प्रावधान किया गया है कि सर्वोच्च न्यायालय का यदि मुख्य न्यायाधीश अनुपस्थित रहता है तो राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त न्यायाधीश मुख्य न्यायाधीश के कार्यों का निर्वहन करेगा। अब उसको वेतन भत्ते सभी शक्तियां मुख्य न्यायाधीश के समान ही मिलेंगी। ये वर्णन, ये प्रावधान आर्टिकल 126 में किया गया है। उसके बाद आर्टिकल 127 के बारे में बात करते हैं, तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति, यानी तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति कब कब की जाती है, ये आर्टिकल 127 में इसका वर्णन है। सर्वोच्च न्यायालय के बढ़े हुए कार्यभार, यानी सर्वोच्च न्यायालय पे जब कार्य का भार बढ़ जाता है, कार्य बहुत अधिक हो जाता है, तो राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से मुख्य न्यायाधीश अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति कर सकता है। ये आर्टिकल 127 में इसका वर्णन किया गया है कि तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति बढ़े हुए सर्वोच्च न्यायालय के बढ़े हुए कार्यभार को करने हेतु राष्ट्रपति की पूर्ण अनुमति से मुख्य न्यायाधीशों द्वारा यानी मुख्य न्यायाधीश द्वारा अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति की जा सकती है। आर्टिकल 129, सर्वोच्च न्यायालय का एक अभिलेख न्यायालय होगा, यानी सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय होगा। सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय होगा, इसका मतलब क्या है कि अर्थात सर्वोच्च ने कहा गया है कि सर्वोच्च न्यायालय, वर्णन किया गया है एक सौ चौ-, एक सौ उनतीस में, सर्वोच्च न्यायालय द्वारा जो दिए गए निर्णय हैं और फैसले अधीनस्थ न्यायालयों के लिए मार्ग प्रशस्त होंगे। यानी जो सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिए गए जो फैसले होते हैं अधीनस्थ न्यायालयों के लिए मार्ग प्रशस्त होंगे या आदर्श स्वरूप होंगे, इसका वर्णन आर्टिकल 129 में किया गया है। अधीनस्थ न्यायालयों के फैसले सर्वोच्च न्यायालय के खिलाफ नहीं जा, नहीं हो सकते और नहीं जा सकते, यानी सर्वोच्च न्यायालय ने जो निर्णय दिया है वही निचले वाले निचले अधीनस्थ न्यायालय हैं उनके लिए एक मार्ग प्रशस्त और आदर्श स्वरूप होंगे, वो उनको मानकर ही अन्य जो भी वाद विवाद हैं उनमें फैसले देंगे।
उसके बाद आर्टिकल 130 जिसमें सर्वोच्च न्यायालय का स्थान का वर्णन किया गया है कि सर्वोच्च न्यायालय कहाँ पर होगा। वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय भारत की राजधानी नई दिल्ली में है। वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय की कोई खंडपीठ नहीं है, सिर्फ एक ही है दिल्ली में। राष्ट्रपति के अनुमोदन पर खंडपीठ स्थापित की जा सकती है, इसका वर्णन आर्टिकल 130 में किया गया है। एग्जाम में कई बार सीधे सीधे पूछा जाता है कि राष्ट्रपति किसके अनुमोदन पर सर्वोच्च न्यायालय की खंडपीठ स्थापित की जा सकती है, तो उसका राइट आंसर होगा राष्ट्रपति। ये था सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित प्रमुख तथ्य जिनका हमने इस वीडियो में वर्णन किया है। और भी सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य बचे हैं जो नेक्स्ट वीडियो में हम लेके आएंगे। जुड़े रहें हमसे हमारे इसी यूट्यूब चैनल पर। यदि आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें। यदि हमारी वीडियो आपको पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जो जल्द ही हम लेके आएंगे। तब तक के लिए जय हिंद।